हेलो और वल्कम टू वाट इस न्यू में आज के लिए इतना ज्यान काफी है लीज डॉन्ट गेट ओफेंड़ बाइड इस स्टेट्मेंट इस लाइन से मेरा ये मतलब निये कि मैं ज्यानी हूं और आप अज्यानी हैं सचाई ये है कि इस धर्ती पे ऐसा कोई है यह नहीं जि इसी क्लास में एक स्टूडेंट 90% नमबल आता है और दूसर स्टूडेंट 55% नमबल आता है तो उनको नमबरों के हिसाब से कंपेर करके आप ज्यानी और अज्यानी का टैग नहीं दे सकते हैं जरूरी नहीं कि मैथ का टीचर इंग्लिश में बढ़िया हो एक इस बोलना नहीं आता किसी को बास्केटबॉल खेलना नहीं आता एक इंसान किसी फिल्ड में बेस्ट जरूर हो सकता है बट परफेक्ट नहीं कई लोग सोचते हैं उन बाबाजी को इतना ग्यान है उनके प्रवचन हम सुनेंगे तो हमें भी ग्यान हो जाएगा ऐसे ही उन छी निए कहीं से पढ़ कर या आपने घुरू झी से घ्ल घ्लिया होगा and उनके गुरू जी ने अपने घुरू जी जे ग्यान प्राप्त किया होग बट जब्स रासकी ना किसी बंदे ने अपना खुद का लाइट एक्सपिरीश सिए किया होगा और दूसर सों मिलेसी और द शेर करने से ज्ञान बढ़ता है like मैंने अपनी वीडियो की जरीए अपना ओपीनियन शेर किया तो उससे जो आपके reactions, opinion या suggestion आएंगे वह मेरे लिए ज्ञान की बाते होएंगे इससे मेरा ज्ञान बढ़ेगा अगर मैं अपना ही opinion शेर ना करता है तो दूसरे का opinion जाने का मेरे को मौका ही ना मिलता मैं अपने ही thoughts के साथ जीता रहता और वो मेरे लिए अधूरा ज्यान होता so the knowledge is information, understanding and skills that you have gained through learning and experiences ज्यान और अज्यान की बाते अगर हम लिखने बैठे तो हमारी उमर कम पड़ जाएगी लेकिन इस topic का end नहीं होगा knowledge अनन्त सागर की तरह है इसको एक मतकी में बांध कर नहीं रखा जा सकता I am trying to share my bit of knowledge and experiences with you through these videos and I request you to share your views, opinions and knowledge with me अगर मेरे विचार आपके विचारों से मिले हैं और आपको ये वीडियो पसंद आये तो प्लीज इसे like और share जरूर करिए अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो प्लीज इसे subscribe कीजिए और bell icon दबाना ना भूलिए आज के लिए इतना ग्यान काफी है छोटों को प्यारों और बडों को नमस्कार ओके बाई है गर्मी हुआ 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 हुआ